IPPB India Post Payment Bank. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि india post payment bank में जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट कैसे ओपन करेंगे और वो भी अपने घर बैठे बिना बैंक गए। दोस्तों बिना बैंक गए अपने घर बैठे अकाउंट ओपन करने के लिए आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए और आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी तरह का देरी किए अकाउंट ओपन करने की प्रोसेस को देखते हैं।
इसके लिए अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करना होगा और इसमें सर्च करना होगा I P B. दोस्तों आप जैसे ही I P P B search करेंगे India post payment bank का ऐप आ जाएगा और यहाँ से इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों यहाँ से इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना होगा। और दोस्तों इंस्टॉल करने के बाद इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे ओपन का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ से ओपन पे क्लिक करके इस ऐप को ओपन कर लेना होगा। उसके बाद फोटो, मीडिया और फाइल का एक्सेस मांगेगा तो यहाँ से अलाउ कर देना होगा। उसके बाद लोकेशन का एक्सेस मांगेगा तो यहाँ से allow only while using the app पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों इस तरह का पेज ओपन होके आएगा और ऊपर में लिखा होगा welcome to I P P B banking mobile और इसके नीचे now log in होगा और उसके नीचे new to I P P B open your account now. तो दोस्तों यहाँ से अपने नए अकाउंट को ओपन करने के लिए new to I P P B open your account now पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से मोबाइल नंबर इंटर करने का ऑप्शन आएगा और यहाँ से पेन नंबर इंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों यहाँ से अपने मोबाइल नंबर और पेन नंबर को इंटर करना होगा और उसके बाद नीचे में राइट साइड में कंटिन्यू का ऑप्शन है तो यहाँ से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों आप जो मोबाइल नंबर इंटर किए हैं उस मोबाइल नंबर पे सिक्स डिजिट का ओटीपी जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से अपने सिक्स डिजिट के ओटीपी को इंटर कर लेना होगा और उसके बाद नीचे में राइट साइड में सबमिट का ऑप्शन है, उसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज ओपन होके आएगा और ऊपर में आधार नंबर लिखा होगा और यहाँ से स्कैन क्यूआर कोड। तो दोस्तों यहाँ से आप अपने आधार कार्ड को स्कैन करके आधार वेरिफिकेशन कर सकते हैं और नीचे में ऑथेंटिकेशन वैल्यू होगा और आधार नंबर और वर्चुअल आईडी होगा। तो दोस्तों यहाँ से आधार नंबर या वर्चुअल आईडी किसी एक को भी इंटर करके आप अपने आधार कार्ड को वेरीफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आधार नंबर से वेरीफाई करने के लिए आधार नंबर में अपने आधार नंबर को इंटर करेंगे और री आधार नंबर में एक बार फिर से आधार नंबर को इंटर करेंगे और उसके बाद दोस्तों नीचे में दो कंसेंट होगा तो यहाँ से दोनों कंसेंट को टिक कर लेना होगा और उसके बाद राइट साइड में नीचे में सबमिट का ऑप्शन है तो यहाँ से सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आधार कार्ड को वेरीफाई करने के लिए आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ इंटर ओटीपी में एंटर करना होगा और उसके बाद फिर से नीचे में सबमिट का ऑप्शन है तो सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों अकाउंट ओपनिंग फॉर्म आएगा और सबसे ऊपर में पर्सनल इन्फॉर्मेशन लिखा होगा और उसके बाद पेन एंड कम्युनिकेशन एड्रेस होगा और उसके बाद नॉमिनी डिटेल होगा और उसके बाद एडिशनल इन्फॉर्मेशन होगा और उसके बाद अकाउंट इन्फॉर्मेशन होगा। तो दोस्तों यहाँ से ये सारे डिटेल को एंटर करना होगा। तो हम सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करते हैं और यहाँ से अपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन को एंटर करते हैं। तो दोस्तों नाम, आधार नंबर और आपका फ़ोटो आपके आधार कार्ड से उठा लिया होगा और उसके बाद सबसे ऊपर में आपके मदर मेडन नेम लिखा होगा। दोस्तों मदर मेडन नेम में अपने माँ के नाम को इंटर करेंगे जो शादी से पहले माँ का नाम था, और उसके बाद हस्बैंड एंड वाइफ नेम में अपने हस्बैंड या वाइफ के नेम को इंटर करेंगे और उसके बाद मदर्स नेम में अपने माँ के नेम को इंटर करेंगे जो अभी करंट में है, और उसके बाद नीचे में फादर्स नेम आपको दिखा रहा होगा और उसके नीचे ईमेल आईडी इंटर करेंगे और उसके नीचे आपका नेम होगा एज पर केवाईसी, जैसा कि आप केवाईसी में आपका नाम है, और उसके नीचे name as per PAN, PAN card पे आपका नाम जैसा है उसी तरह आपका नाम यहाँ दिखा रहा होगा। तो दोस्तों यहाँ से ये सारे डिटेल को इंटर करना होगा और ये सारे डिटेल इंटर करने के बाद नीचे में राइट साइड में सेव का ऑप्शन है, तो यहाँ से सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। सेव पे क्लिक करने के बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन सेव हो जाएगा और पर्सनल इन्फॉर्मेशन के सामने ब्लू का निशान लग जाएगा। तो दोस्तों उसके बाद पेन एंड कम्युनिकेशन एड्रेस को इंटर करना होगा, तो इसके लिए PAN and communication address click कर देंगे और यहाँ से फॉर्म सिक्सटी डिक्लेरेशन आएगा और उसके नीचे परमानेंट एड्रेस होगा। दोस्तों ये परमानेंट एड्रेस आपके आधार कार्ड से उठा लेगा और उसके नीचे कम्युनिकेशन एड्रेस होगा और यहाँ लिखा होगा सेम एज परमानेंट एड्रेस। तो दोस्तों अगर आप अपने कम्युनिकेशन एड्रेस को परमानेंट एड्रेस के जैसा बनाना चाह रहे हैं तो सेम एज परमानेंट एड्रेस के सामने टिक लगा देंगे, और अगर आप कम्युनिकेशन एड्रेस में किसी और एड्रेस को रखना चाह रहे हैं तो सेम एज परमानेंट एड्रेस पर टिक नहीं करेंगे। और उसके बाद नीचे में राइट साइड में सेव का ऑप्शन है, तो यहाँ से सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपका पेन एंड कम्युनिकेशन एड्रेस भी सेव हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों नॉमिनी डिटेल का ऑप्शन है, तो यहाँ से नॉमिनी डिटेल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से do you want to enter nominee detail yes और नो। तो दोस्तों अगर आप अपने नॉमिनी डिटेल को इंटर करना चाह रहे हैं यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से अपने नॉमिनी के नेम को, डेट ऑफ बर्थ को, नॉमिनी के साथ आपका रिलेशन और नॉमिनी के एड्रेस को इंटर कर लेंगे। और दोस्तों अगर आप नॉमिनी डिटेल ऐड नहीं करना चाह रहे हैं तो no do not wish to nominee पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद नीचे में राइट साइड में सेव का ऑप्शन है, तो यहाँ से सेव वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपका नॉमिनी डिटेल भी सेव हो जाएगा। उसके बाद एडिशनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपने एडिशनल इन्फॉर्मेशन को इंटर करना होगा, जैसे कि नेशनलिटी इंडियन, उसके बाद मैरिटल स्टेटस को इंटर करना होगा, तो यहाँ से मैरिटल स्टेटस पे क्लिक करेंगे और अनमैरिड, मैरिड, डाइवोर्स जो आपका होगा उसको इंटर कर लेंगे। उसके बाद ऑक्यूपेशन टाइप पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपने ऑक्यूपेशन टाइप को सेलेक्ट कर लेंगे कि आप agriculture, business, home maker, politician, retire, salary जो आप होंगे उसको यहाँ से इंटर कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों ग्रॉस एनुअल इनकम, तो यहाँ से अपने ग्रॉस एनुअल इनकम को इंटर करना होगा कि आपका एनुअल इनकम वार्षिक आय कितना है, आप एक साल में कितने कमाई कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों एजुकेशन लेवल होगा, तो यहाँ से एजुकेशन लेवल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से below matriculation, matriculation, inter, under graduate, graduate, post graduate, professional. तो दोस्तों आपका एजुकेशन जितना होगा, आप जितना पढ़े लिखे होंगे उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे।
उसके बाद दोस्तों ऑप्शन होगा are you politically expose person, तो अगर आप पॉलिटिकल से रिलेटेड होंगे तो यस पे क्लिक कर देंगे और आप पॉलिटिकल से रिलेटेड नहीं होंगे तो नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों नीचे में कैंसिल और सेव का ऑप्शन है, तो यहाँ से सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपका एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी सेव हो जाएगा। अब इसके बाद अकाउंट इन्फॉर्मेशन को सेव करना होगा, तो इसके लिए अकाउंट इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद रिक्वायर एन अकाउंट स्टेटमेंट आएगा, तो यहाँ से यस और नो का ऑप्शन होगा। तो दोस्तों यहाँ से यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों यस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करने से आप अपने अकाउंट के स्टेटमेंट को चेक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों mode of account statement delivery होगा, तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से तो दोस्तों यहाँ से ऑनलाइन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों इससे आप अपने अकाउंट के मिनी स्टेटमेंट को ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों डीबीटी मैपिंग होगा और इसके नीचे receive DBT in IPPB account होगा। तो दोस्तों यहाँ से कंसेंट देना होगा कि क्या आप अपने डीबीटी बेनिफिट्स को आईपीपीबी अकाउंट में लेना चाह रहे हैं। तो इसके लिए I agree to receive DBT in IPPB account पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों इससे फ़ायदा ये होगा कि आपके इस अकाउंट में डीबीटी की फैसिलिटी चालू हो जाएगा और आप डीबीटी के द्वारा इस अकाउंट में पैसा पा सकते हैं। दोस्तों डीबीटी में होता क्या है कि अगर आप के गवर्नमेंट से किसी स्कीम से पैसा आ रहा है, जैसे कि किसान से या गन्ना या किसी तरह की पैसा आ रहा है, तो वो पैसे जो है डीबीटी के माध्यम से दिया जाता है, जो कि आधार कार्ड से दिए जाते हैं। तो दोस्तों ये सब डिटेल इंटर करने के बाद नीचे में I agree to IPPB term and condition होगा, तो यहाँ से इस टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना होगा। उसके बाद नीचे में राइट साइड में सेव का ऑप्शन है, तो यहाँ से सेव वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से अकाउंट ओपनिंग फॉर्म फिल करने का ऑप्शन कंप्लीट हो जाएगा और सारे ऑप्शन पे ग्रीन का टिक लग जाएगा और फिर से नीचे में कैंसिल और कंटिन्यू का ऑप्शन होगा। तो दोस्तों यहाँ से कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों बैंकिंग ऑप्शन होगा और नीचे mobile banking, SMS banking, miss call banking की ऑप्शन होगा। तो दोस्तों यहाँ से अगर आप तीनों ऑप्शन लेना चाहेंगे तो तीनों पे टिक कर देंगे और जो ऑप्शन लेना नहीं चाहेंगे उसको आप यहाँ से अनसेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे में आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन होगा, जिसमें आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ, आपका mother name, father name, mobile number, email ID और उसके बाद नीचे में पेन एंड कम्युनिकेशन एड्रेस होगा। उसके बाद नॉमिनी डिटेल होगा और उसके बाद एडिशनल इन्फॉर्मेशन होगा और उसके बाद अकाउंट इन्फॉर्मेशन होगा और उसके बाद डीबीटी मैपिंग होगा। मतलब कि दोस्तों आपने जितने अपने फॉर्म को फिल किया वो सारे डिटेल यहाँ से दिखाने लगेगा। तो दोस्तों अगर आपको इस डिटेल में किसी तरह का प्रॉब्लम लगेगा तो यहाँ से उस इंफॉर्मेशन के सामने पेंसिल का आइकन है, तो पेंसिल का आइकन पे क्लिक करके आप उसको एडिट करके करेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे डिटेल चेक करने के बाद नीचे में कैंसिल और कन्फर्म का ऑप्शन है, तो यहाँ से कन्फर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा।
उसके बाद दोस्तों कंफर्म पे क्लिक करने के बाद एक बार फिर से वेरीफाई करने के लिए आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस मोबाइल नंबर पे सिक्स डिजिट का ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ इंटर ओटीपी में इंटर करेंगे और उसके बाद नीचे में कैंसिल और सबमिट का ऑप्शन है तो यहाँ से सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों सबमिट पे क्लिक करने के बाद फाइनली आपका आधार कार्ड वेरीफाई हो जाएगा और उसके बाद अकाउंट क्रिएटेड सक्सेसफुली लिख के आएगा और यहाँ से आपके कस्टमर आईडी को और अकाउंट नंबर को दिखा देगा और नीचे में लिखा होगा account detail send to the customer register mobile number. जो आपके मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस मोबाइल नंबर पे आपका अकाउंट डिटेल भेज दिया जाएगा और इसके नीचे गो टू होम लिखा होगा। तो दोस्तों यहाँ से गो टू होम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। तो दोस्तों यहाँ से आपका अकाउंट ओपन हो गया है, लेकिन आगे का रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो उसके बाद फिर से दोस्तों आपके अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी और आपका डेट ऑफ बर्थ और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को इंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ से अपने ये सारे डिटेल को इंटर कर देंगे और उसके बाद नीचे में रजिस्टर का ऑप्शन है तो यहाँ से रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद सेट एम पिन का ऑप्शन आएगा और यहाँ से न्यू एम पिन लिखा होगा और इसके नीचे री इंटर एम पिन लिखा होगा। तो दोस्तों यहाँ से अपने एम पिन को बनाना होगा। दोस्तों एम पिन बना लेने से फ़ायदा ये होगा कि अगली बार से जब अपने ऐप्स को ओपन करेंगे तो वहाँ से आपको कोई पासवर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चार डिजिट के एम पिन डालेंगे और आपका ऐप्स लॉगिन हो जाएगा और आप अपने सर्विसेज को यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ से चार डिजिट के एम पिन को सेट करना होगा। तो पहले न्यू एम पिन में अपने एम पिन को इंटर कर लेंगे और सेम एम पिन को री इंटर एम पिन में एक बार फिर से इंटर कर देंगे और उसके बाद नीचे में सेट एम पिन का ऑप्शन होगा। तो दोस्तों यहाँ से सेट एम पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों सेट एम पिन पे क्लिक करने के बाद आपके खाता में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस मोबाइल नंबर पे सिक्स डिजिट का ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ इंटर ओटीपी में इंटर करेंगे और एक बार फिर से नीचे में सबमिट का ऑप्शन होगा तो सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद फाइनली दोस्तों आपका एम पिन सेट हो जाएगा और यहाँ लिख के आएगा registration successfully, enjoy banking with us और यहाँ से आपका लॉगिन करने का ऑप्शन भी आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से अपने अकाउंट को लॉगिन करने के लिए लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और दोस्तों लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही इंटर एम पिन का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ से अपने एम पिन को इंटर करना होगा। तो दोस्तों आपने जो फोर डिजिट के एम पिन को बनाया है वो एम पिन को यहाँ इंटर कर लेंगे। तो दोस्तों एम पिन इंटर करने के बाद आपके आई पी पी बी के ऐप लॉगिन हो जाएंगे और यहाँ से आपके सारे ऑप्शन दिखने लगेगा, जैसे कि send money, request money, pay bill, debit card, Bhim UPI, pending request, post office services और सर्विसेज का ऑप्शन, यहाँ से सारे ऑप्शन दिखने लगेगा। तो दोस्तों आप यहाँ से मनी को सेंड कर सकते हैं, किसी से मनी को रिक्वेस्ट कर सकते हैं, किसी बिल को पे कर सकते हैं, भीम यूपीआई को यूज कर सकते हैं, अपने डेबिट कार्ड को देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से ये सारे सर्विसेज आप आसानी से यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में। मैं आशा करता हूँ कि आपको IPPB में India post payment bank में आपको अकाउंट ओपन करने का कंप्लीट प्रोसेस समझ में आ गया होगा। और दोस्तों हाँ, आप चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं तो दोस्तों प्लीज़ जाते जाते आप चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में।